हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल क्राफ्टी वाइब्स आज हम ये छोटे से फैब्रिक से बहुत ही सुन्दर ग्लॉफ्स रेडी करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो देखे फ्रेंड्स की कपड़ आपको ऐसे स्ट्रेचेबल लेना है यह देखे मैं आपको मैं जमेंट बता देती हूं हमें कितनी लेनी है इसकी व благीसिए अपको 15 लेनी है और इसकी लेंध आपको 9 इंच लेनी है यह देखिये इसको हम इस तरीके से fold कर लेंगे देखिए friends हमें इसे एक बार ऐसे fold कर लेना है और इस पे अपने हाथ को रखके measurement कर लेनी है यह हाथ के according में निशान लगा के इसको ready कर लूँगी यह देखिए friends ऐसे हमें थोड़ा margin रखते हुए निशान लगा लेने है आपको उंगलियों क साइड में थोड़ा margin रखना है बिल्कुल सटके नहीं बनानी है यह देखिए friends इस तरीके से आपको निशान लगा के इस पे हम स्टिच कर लेंगे यह मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ जहां जहां आपने निशान लगा है फ्रेंड्स में आपके साथ बहुत ही इजी वे शेयर कर रहे हैं अगर आपको मेर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने रिलेटिव के साथ इ असानी हो बाद में यह देखिए थोड़ा थोड़ा गैप रखें उंगलियों के बीच में ताकि हम इसको इजीली कट कर पाएं यह देखिए फैंड्स हमने स्टिच करके इसको रैडी कर लिया है एक बार स्टिच करने के बाद एक बार आप इसे पहन कर देख ले अगर आप आप को फिटञ नहीं आर यह तो आप इसको डुबारा स्टिच कर सकते हैं लेकिन कट होने के बाद यह दुबारा स्टिच नहीं हो पाएगा यह देखिए मैंने पहन कर देख लिए यह मेरे हाथ में एकदम मेरी फिटिंग कै अकोर्डिंग आ रहा है तो अब हम इसको कट कर देंगे यह देखिए फ्रेंट्स हमने इसको कट कर लिया है साइट से और यह उंगलियों की बीच में से हम इसको अच्छे से कट कर लेंगे यहां पर मैंने अभी अच्छे से कट नहीं किया है यहां पर भी मैं इनको अच्छे से कट कर लूँगे यहां पर यह देखे फ्रेंट्स मैंने इसको कट करके इसको सीधा कर लिया है बहुत ही सुन्दर गलोफ से हमारी बनकर रेडी होने वाले हैं यह देखे फ्रेंट्स कितना सुन्दर हमारा लुका रहा है इसे में पहन के देखते हैं एक बार यह देखे यह देखे कितना सुन्दर यह लग रहा है एक दम मेरे हाथ एक दम अच्छे सिफ मूव कर पा रहे हैं फ्रेंट्स यहां से आपको इसको इस तरीके से मोड लेना है यहां से फोल्ड करके आप इसको स्टिच कर सकते हैं अगर आपको यहां पर बैन लगानी है तो वह मैं आपको बता देती हूं ने तो आप इसको सिधा भी स्टिच कर सकते हैं तो बैन कैसे लगानी है यह आप देख सकते हैं यह देखें फ्रेंट्स ही मैंने छोटा फैब्रिक लिया है इसकी विट आपको एट इंच लेनी है और इसकी लेंथ मैं 7 ले रही हूं यह देखें इसको हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और यहां पर एक स्टिच कर देना है इसको इस तरीके से मैं यहाँ पर स्ट्रिच कर दूंगे और इस साइड से स्ट्रेचेबल होना चाहिए ताकि आपका हाथ इसमें इसली अंदर जा सके यह देखे इसको मैंने सिधा कर लिया है और आप हम इसको इस तरीके से फॉल्ड कर लेंगे यह देखे यह इस तरफ से खुला हो जाएगा और इस तरफ से ऐसे बंद हो जाएगा इस तरीकी से आपको इसको फॉल्ड कर लेना है यह देखे कुछ इस तरह है यह लगेगा अब हमें क्या करना है इसको इधर रखना है यह हमें अपने हाथ से थोड़ा सा बढ़ा लेना है यह देखें लगवक एक इंच आप बढ़ा ले सकते हैं अपने हाथ के अकोडिंग कि यह देखें यह हमारी बंद साइड है इस साइड से हमको इसको इस तरीके से अंदर डाल लेना है और यह हमारी खुली साइड है इस पर यह दो पाठ आ रहे हैं और यह हमारा हाथ का पाठ है इन तीनों को पकड़के हमें स्टिच कर देना है यह देखें इस तरीके से यह मेर बैन की खुली साइड थी उस साइड को और हाथ की साइड को हमें एक साथ स्टिच कर देना है यह देखे फ्रेंट इस तरीके से हमें इसे राउंड शेप में स्टिच कर लेंगे अगर आपको मेरा आइडिया अच्छा लगा हो तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यह देखे फ्रेंट इस तरीके से हमें इसको स्टिच कर लिया है और मैं इसको सीधा कर देती हूं यह देखे अब हम इसको सीधा कर लेते हैं अंदर अगर आप जोल आई है और हमारी बैन भी लगकर रेडी हो गई है कि जो हमने इसको जोड़ा है इसके जोड़ पर थोड़ा कपर एक्स्टा है तो आप उसको कट कर सकते हैं यह देखे फेंड्स कितने सुंदर हमारे गलफ्स बनकर रेडी हो गए है थैंक्यू फूर वोचिंग ऐसी वीडिय पर बने रहे